तो समाज की इज़्जत के लिए इंशान को क्या नहीं करना चाहिए लेकिन आज मुर्दा ओ चुका है आदमी आप लोग सोत रहें होने स्वामी जी मुर्दा हाँ आप लोगों को जटका लगा होगा चलते फिरते सोते देखते खाते पीते बोलते चालते हम मुर्दा कैसे हो गए तो मैं बताना आपको एक जेंडार मुर्दे की भाईयों तुमें नहीं पहचान रे आज तुमें हम बतलाते हैं सुरू लगा लग ज्यान रे और आज तुमें बतलाते हैं तुम सुनो लगा कर ज्यान रे जिन्दा कुन और मुर्दा कुन हैं यह हम तुमें बता रहे एक जिन्दा वो माने जाते जो प्रभू शप्रित लगाते हैं एक एक सब्सको समझो एक जिन्दा वो माने जाते जो प्रभू शप्रित लगाते एक जिन्दा याल्मे पाशने बाले समुर्गा के लगाते जिन्दा बोले सथ सदा दोंतन को मुर्दा जानरे आज हार तुमें आज बतलाने जे सुनो लगाते हैं जो प्रभू सप्रित लगाते हैं परमात्मा का सुवे ओध करके कहते हैं भगवान आज हमके ऐसा कोई काम न हो जाए कि मेरा नाम कहीं बदनाम न हो जाए साम को भोजन करने के बाद जब लेड़ते हैं तो बोलते हैं मेरे दादा अगर हमसे कोई बुरा काम हो जाए तो अपना पुत्र समझ के अपना प्यारा लाग समझ के च्छमा करना लोगों बोच जिन्दा है और बताएं आपको जड़ा बाद को ध्यान से देखें सभी स्वार्थी मरे हुए हैं जिन्दा पर्व भुकारी हैं मरे हुए सारे विवचारी जिन्दा सब्रमचारी हैं धर्म पीर जिन्दा हैं मुर्दा सब पापी से तान ले आजार तुने अज बतलाते हैं सुनो लगा कर ज्छान ले पुर देवे तुम्हें बन लाते हैं तुम सुनो लगाखे जहां मेरे पुर देवे तुम्हें समझाते हैं तुम सुनो लगाखे जहां मेरे पुर देवे तुम्हें समझाते हैं तुम सुनो लगाखे जहां मेरे पुर देवे तुम्हें सुन्दर बात आए तो लोगो जो अपना उल्लू शुईदा करने की हमेशा बात करते हैं दूसरों का काम बिगड़ जाए तो चिंदा नहीं ऐसे स्वार्थी मुर्दा है और अपना काम चाहें भले बिगड़ जाए परोशी के काम को बनाने में लगे हैं वो जिंदा ही तो पांडाल में इतने लोग बैठे हो हाथ उठाओ कितने लोग यहां ऐसे बैठे हैं जो अपनी हवेली बनाने से पहले किसी गरीब के च्छपर पर फूस डालते हैं सभी स्वार्थी मरे हुए हैं और जिंदा सब परोब कारी हैं स्वार्थी मरे हुए हैं और मरे हुए सारे बिवचारी जिंदा सब प्रमचारी हैं अपनी ओरत काली कलूटी कुरूप समझदार या मूर्ख कैसी भी है जो अपनी पत्नी में संदोश करता हैं वो बिर्मचारी है और जिंदा है बाईयों अपनी ओरत कैसी भी है बोई घर की रानी है बोई दिल की लच्छमी है बोई जिंदा है और जाकी आँखे में सुगर को बाल है क्या घर में भूखी नंगी बैटी घर बाली और रसगुल्दा खाई रही बाहर बाली समझ लो ऐसे पुत्तों को कई बैटने को जगे नहीं मिलती जो अपनी ओरत नंगी भूखी बैटी है और दूशरी ओरतों को जो बेश्यार नजर आती है उन्हें धन लुताता है न तो उसको यहां चेन मिलेगा और न परमात्मा किया